प्रैक्टिस पेपर को पढ़ने से फुल मार्क्स आ जाएंगे? जो सीबीएसई ने प्रैक्टिस पेपर लॉन्च किए हैं, यदि सर हम उनको कवर कर लेते हैं, उनको अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो क्या हम उस सब्जेक्ट में जिस सब्जेक्ट का प्रैक्टिस पेपर हमने लगाया है उसमें फुल मार्क्स ला सकते हैं? पहला सवाल वाजिब क्वेश्चन है, इसका आंसर भी मैं वाजिब ही दूंगा, बिल्कुल भी हवाबाजी मैं क्रिएट नहीं करने वाला हूं। लेकिन ये दूसरा सवाल जो है ना, इसके लिए मैं कहीं ना कहीं कंफ्यूज हूं कि ये क्वेश्चन बना ही क्यों, आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आया ही क्यों कि क्या इस बार बोर्ड का पेपर हार्ड आएगा। पिछले पांच साल से मैं पढ़ा रहा हूं, अभी तक किसी भी बच्चे ने मुझसे ये क्वेश्चन नहीं किया कि इस बार का जो बोर्ड का पेपर आने वाला है वो हार्ड आएगा या फिर इजी आएगा। ये सवाल क्यों बना, इसका रीजन मैं आपको बताता हूं। सीबीएसई ने जब प्रैक्टिस पेपर लॉन्च किए थे तो काफी सारे टीचर्स ने और काफी सारे बच्चों ने जो है प्रैक्टिस पेपर के अंदर ये हवाबाजी कर दी कि प्रैक्टिस पेपर के अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ज्यादा हार्ड है, इसलिए जो बोर्ड का पेपर होगा वो हार्ड आने वाला है। तभी तो आपके मन में ये क्वेश्चन आया ना, तभी तो आप बार बार हर वीडियो के नीचे जा जाके कमेंट कर रहे हैं कि बोर्ड का पेपर जो है वो हार्ड आएगा या फिर इजी आएगा, क्योंकि आपके मन में ये डर पैदा कर दिया गया है। मैं उन टीचर्स से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि भाई साहब ऐसा डर पैदा मत करो। मैं आपको एक चीज बताता हूं, जिसने रसगुल्ला खाया नहीं है क्या वो बता सकता है रसगुल्ला कैसा था? तो अब कुछ बच्चों ने पेपर को, जो प्रैक्टिस पेपर था उसको सॉल्व किया ही नहीं और बिना सॉल्व किए ही ये बता रहे हैं कि प्रैक्टिस पेपर के अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो हार्ड हैं। आज इन दोनों सवालों के जवाब मैं देने वाला हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है, क्योंकि ये चैनल आपको बहुत काम आने वाला है आपकी बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। काफी सारे सवाल जो आपके होते हैं उन सभी सवालों के जवाब मैं देता हूं। इस वीडियो के नीचे आप कॉमेंट कीजिए यदि आपका कोई सवाल है जो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूं, तो आप वीडियो के नीचे कॉमेंट कीजिए, मैं अलग से वीडियो बना के या फिर लाइव आके आपको देने वाला हूं। तो मेरा नाम है सुमित मिश्रा और आप देख रहे हैं आपका अपना परिवार Exam Power. सबसे पहले बात करते हैं प्रैक्टिस पेपर को पढ़ने से फुल मार्क्स आ जाएंगे क्या? तो इसका क्लियर और कट आंसर यही है कि प्रैक्टिस पेपर पढ़ने से आपको फुल मार्क्स नहीं आएंगे। प्रैक्टिस पेपर पढ़ने से आपको फुल मार्क्स नहीं आएंगे, सैंपल पेपर पढ़ने से आपको फुल मार्क्स नहीं आएंगे, पीवाईक्यूज कवर करने से आपको फुल मार्क्स नहीं आएंगे। फुल मार्क्स लाने के लिए आपको फुल पढ़ना पड़ेगा। लेकिन हाँ, इतना जरूर है यदि आप प्रैक्टिस पेपर कर लेते हैं, सैंपल पेपर कर लेते हैं, पीवाईक्यूज कर लेते हैं, तो 60-70% के आसपास आप पहुंच सकते हैं, क्योंकि पीवाईक्यू का जो वेटेज होता है वो 70% होता है। और इस बार जो प्रैक्टिस पेपर लॉन्च किया है सीबीएसई ने सैंपल पेपर के बाद में, तो इनको लॉन्च करने का मेन मकसद यही है कि बच्चे ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें। हो सकता है कि इनके अंदर जो क्वेश्चन है, प्रैक्टिस पेपर के अंदर जो क्वेश्चन है, उस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, जिनके चांसेस हैं 60 टू 70%, 100% फिर भी मैं नहीं कहूंगा, 60 टू 70% चांस है। इसलिए आपको प्रैक्टिस पेपर पढ़ना है, इग्नोर नहीं करना है। लेकिन केवल प्रैक्टिस पेपर ही पढ़ना है यह भी गलत होगा। तो इसलिए केवल प्रैक्टिस पेपर नहीं बल्कि प्रैक्टिस पेपर भी पढ़ना है और साथ में आपको पीवाईक्यूज हो गया या फिर वन शॉट के वीडियोस हो गए या और भी बहुत सारे रिसोर्स होते हैं, उनके थ्रू आपको प्रिपरेशन अपनी करनी है, क्योंकि अभी भी एक महीना आपके पास में है। दूसरा, क्या इस बार बोर्ड का पेपर हार्ड आएगा? तो मैं आपको बता दूं कि जो पेपर बनता है ना, आप एग्जामिनर के माइंडसेट को समझो, पेपर कभी भी हार्ड नहीं आता है। आज तक के इतिहास में पेपर कभी भी हार्ड नहीं हुआ है और ना ही आज तक के इतिहास के अंदर पेपर इजी हुआ है। ना तो पेपर हार्ड होता है ना पेपर इजी होता है। तुम सोचो एक क्लास के अंदर 100 बच्चे हैं, 100 बच्चों में से 5 बच्चे ऐसे हैं जो 100 मार्क्स स्कोर करने वाले हैं, बाकी 95 हंड्रेड परसेंट वाले नहीं हैं। कोई एट्टी परसेंट वाला है, कोई सेवेंटी परसेंट वाला है, कोई सिक्सटी परसेंट वाला है, कोई बेचारा मेरी तरह पास होने के लिए ही जो है वो स्ट्रगल कर रहा है कि कैसे भी करके पास हो जाऊं। तो पेपर जो है वो सबको ध्यान में रख के बनाया जाता है। हो सकता है कि चार पांच क्वेश्चन, छह सात क्वेश्चन जो है वो पेपर के अंदर थोड़े अच्छे लेवल के डाल दिए जाएं ताकि जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं उनको हम जज कर पाएं। एग्जामिनर का मेन मकसद यही होता है। तो इसके अलावा भी, इन दो क्वेश्चन के अलावा भी आपका यदि कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना। आशा करता हूं ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को मिल गए हैं। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।